हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ CRM के ऊपर, customer relationship management. और ये हर कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इवन आप स्टार्टअप हो या आपकी बड़ी कंपनी है, मिड साइज़ कंपनी है, CRM के बारे में आप सभी जानते होंगे और ये कितना ज़्यादा यूज़फुल होता है आपके कंपनी के लिए, ये आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। प्लस CRM का डेवलपमेंट कॉस्ट क्या होता है, उसको कितने समय में बनाया जा सकता है आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ये सारी चीज़ें मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। कॉस्ट और समय के ऊपर मैं बाद में बात करूंगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा इसके बेनिफिट के बारे में, ठीक है, कि आखिर CRM क्यों डेवलप किया जाता है, इससे कंपनी को क्या फ़ायदा होता है और कस्टमर्स को क्या फ़ायदा होता है। जैसे मान के चलिए मैं मेरी कंपनी का एग्जांपल लेके चलता हूँ, बाकी आप अपने अपने कंपनीज में सबके अलग अलग प्रॉब्लम्स होते हैं। मैं मेरे जो मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे मेरे को अच्छे से नॉलेज है इस कंपनी का कि हम कैसे CRM का यूज़ कर रहे हैं, बाकी अदर अदर कंपनी में अपने अपने हिसाब से यूज़ किया जाता है। CRM दोस्तों यूज़ होता है, मान के चलिए कि मेरे पास अभी एटीन हमारी अठारह लोगों की टीम है, ठीक है। अब 18 में कुछ डेवलपर्स PHP के हैं, कुछ एंड्रॉयड के हैं, कुछ फ्लटर के हैं, कुछ गेम डेवलपर्स हैं, कुछ मेरी मार्केटिंग टीम है, ठीक है। तो अभी इन सब ने डेली वो क्या टास्क कर रहे हैं, डेली क्या काम कर रहे हैं। अभी मान के चले कि मेरे पास एक प्रोजेक्ट आया, अब प्रोजेक्ट आया और मैंने सीधा उनको सेंड कर दिया कि ये प्रोजेक्ट कर लो, ठीक है। ऐसा नहीं होता है, ये सभी चीज़ें सिस्टमेटिकली होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलिए कि आज मेरे पास प्रोजेक्ट आया, उस वो एक एप्लीकेशन मुझे बनाना है, तो उस एप्लीकेशन में तीन डेवलपर्स काम करेंगे, front end, back end, UI designer, उसके बाद में एक टेस्टिंग वाला पार्ट, बीच में प्रोजेक्ट मैनेजर भी रहेगा। तो ये पांच लोग एक्चुअली, तीन लोग डेवलपर्स, दो लोग टेस्टर और एक आप प्रोजेक्ट मैनेजर ऐड कर लिए, तो पांच लोगों की टीम काम करती है, तब जाके एक एप्लीकेशन कंप्लीटली रेडी हो जाता है मार्केट में रन करने के लिए, ठीक है। तो अब जो मेरे पास एप्लीकेशन का प्रोजेक्ट आया है तो वो मुझे किसको देना है, अभी मेरे पास और कितने सारे प्रोजेक्ट पेंडिंग पड़े हुए हैं और हम कितने कंप्लीट कर चुके हैं और हमने एएमसी वगैरह मतलब और, और कितने कॉन्ट्रैक्ट लेके रखे हुए हैं एएमसी के, यानी कि एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट। तो ये सब कुछ आप दिमाग में मैनेज नहीं कर सकते हो इस, और ये आपकी जो रिक्वायरमेंट है इस तरीके के सॉफ्टवेयर भी मार्केट में अवेलेबल नहीं है, मतलब आपकी पूरी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सके ऐसा कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, ठीक है। हर टाइम कुछ ना कुछ कस्टमाइज होता रहता है। अब आपके बिजनेस में आप क्या सोचते हो आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है, ठीक है। इसलिए CRM प्लस सिर्फ यहाँ पे टीम मैनेजमेंट नहीं होती है आपका। CRM जब आप एक सॉफ्टवेयर बनाते हो उसमें क्या होता है, आपकी टीम भी मैनेज होती है, प्लस आपका जो कस्टमर रिलेशनशिप होता है वो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। आप वो कैसे स्ट्रांग होता है मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे मान के चलिए कि आपका जो कस्टमर है उसको आप जो भी सामने वाले मेरे को प्रोजेक्ट दिया है, ठीक है, तो उसके प्रोजेक्ट में क्या काम चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, ठीक है, और उसके प्रोजेक्ट में कितना परसेंट काम हो गया है और कितना समय लगेगा, उसने डेडलाइन क्या दी थी, कितने लोग काम कर रहे हैं, प्लस अगर उसका कुछ प्रॉब्लम है, ये सारी चीज़ें कॉल पे डिस्कस करना हर टाइम पॉसिबल नहीं होता है। तो इसके लिए यहाँ पे उनको एक पैनल प्रोवाइड कर दो, वो डेली अपना देख पाएंगे कि आज दिन भर में क्या उनके एप्लीकेशन पे काम हुआ है, ठीक है, उसके बाद में उनको क्या प्रॉब्लम फेस कर रही है वो वहाँ पर भी चेक करके हमें वहाँ पर टिकट रेस कर सकते हैं। मतलब ये सारी चीज़ें आप देखो, कभी कभी कस्टमर केयर को कॉल भी करते हो तो वो आपको बोलते हैं कि हाँ सर हमने आपका टिकट रेस कर दिया, कुछ ही समय में हमारी बैकएंड टीम आपके प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी। तो ये मैनेजमेंट कैसे हो रहा है, ये CRM के थ्रू होता है।
ये विदाउट CRM किसी भी कंपनी को एक सही तरीके से मैनेज करना पॉसिबल नहीं है। इवन हमने भी, एमटी ने भी अब से आ, मतलब कुछ आ, कुछ मतलब लगभग मान के चलिए कि एक साल तक हमने CRM का यूज़ नहीं किया था। बहुत ही रैंडमली सारी चीज़ें हम कर रहे थे, बट काफ़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ा, जिसकी वजह से हमारे कुछ कस्टमर रिलेशन भी बहुत ख़राब हुए हैं। लेकिन उस चीज़ को हमने सॉल्व किया है। अब हमने CRM अपने मतलब इंस्टॉल कर लिया, सारे CRM software पे ही हम सारा कुछ अब हैंडल कर रहे हैं। और आपको भी अब हमारे जो भी कस्टमर्स रहेंगे हम उनको भी प्रोवाइड कर रहे हैं एक पैनल, ताकि उनको ये समझ में आए कि वो आ, उनके प्रोजेक्ट पे क्या काम चल रहा है, उन्होंने जो प्रोजेक्ट हमें दिया हुआ है उस पर कितना काम हुआ, कितना बाकी है, कब तक रेडी होगा, क्या आ, जो हमने बनाया वो टेस्ट कर सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम हुआ तो वहाँ से टिकट रेस कर रेस कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। तो CRM पे क्या होता है, कस्टमर रिलेशन भी आपका स्ट्रॉन्ग हो जाता है, प्लस आपकी टीम क्या काम कर रही है ये एकदम ट्रांसपेरेंट हो जाता है। आपकी टीम क्या काम कर रही है वो कस्टमर्स भी देख सकते हो, आप भी देख सकते हो। एक बार आपने सुबह सुबह CRM ओपन किया, वो सारी चीज़ें दिख जाती है। ये होता है एक्चुअल में CRM का फायदा। अब ये मेरे बिजनेस का है और लगभग सभी बिजनेस में ओनर होता है, ओनर के नीचे स्टाफ्स रहते हैं और ओनर जिससे प्रॉफिट कमाता है वो उनके कस्टमर्स रहते हैं। ये सभी कंपनीज में होता है। तो CRM हर कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब बात करते हैं दोस्तों CRM के डेवलपमेंट कॉस्ट के बारे में। देखो दोस्तों, CRM जो है customer relationship management, ये जो एक्चुअल में एक तो ये software आप बना लीजिए या फिर एक वेबसाइट मतलब एक पैनल बना लीजिए जहाँ पे मल्टीपल पैनल्स रहेंगे, एक सुपर एडमिन रहता है, ये ऐसे ही रहता है। एक्चुअली इसका एक, एक अलग से एप्लीकेशन नहीं आता, एक वेबसाइट पे ज़्यादा परफेक्टली वर्क होता है, लिंक की तरह, मतलब मान के चलिए लिंक ही रहेगा, वो एक एप्लीकेशन अलग से नहीं दिया जाता। CRM software जो रहता है, ये यहाँ आप software बना सकते हो, अलग बात है। तो इसका जो डेवलपमेंट कॉस्ट होता है वो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट पे, बट मिनिमम भी अगर मान के चलिए आपने, क्योंकि अब आपकी क्या रिक्वायरमेंट है ये मैं तो नहीं जानता, बट हाँ एक IT कंपनी को अगर CRM बनाना हो तो अराउंड फोर टू फाइव लाख का खर्चा, मिनिमम खर्चा लग ही जाता है। लेकिन वो CRM बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता है हर कंपनी, मतलब IT कंपनीज के लिए तो क्योंकि मैं यूज़ कर रहा हूँ मुझे पता चल रहा है प्रॉफिटेबल है। बाकी अगर आप किस कंपनीज में हो, आपका क्या ऑर्गेनाइजेशन है, आपका क्या बिजनेस है, ये मैं नहीं जानता, बट फिर भी मिनिमम मान के चलिए फोर टू फाइव लाख का वहाँ पे डेवलपमेंट कॉस्ट लग जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके स, मतलब कितना समय जाएगा ऐसे एक CRM software को बिल्ड करने में, CRM वेबसाइट को अगर बनाया जाए तो मिनिमम मैं आपको बता दूं दोस्तों सिक्सटी डेज़ या सेवेंटी फाइव डेज़, तीन महीने का मतलब आ, मान के चलिए मिनिमम अब ये बिल्ड होके आपको मिलेगा। उसके टेस्टिंग में कितना समय जाने वाला है ये भी मैं आपको भी यहाँ पे नहीं बता पाऊंगा, वो अब आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने क्या रिक्वायरमेंट प्रोवाइड की है, ठीक है। तो ये सारे इस, ये सारी जो चीज़ें हैं इस तरीके से वर्क करती है। CRM का मतलब भी मैंने आपको बता दिया, कॉस्ट भी बता दिया, समय भी आपको बता दिया। और भी अगर आपको कुछ जानना है या फिर अगर आपको अपने कंपनी के लिए, आपको अपनी टीम के लिए CRM बिल्ड करवाना है तो आप हमें CONTACT कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा CONTACT नंबर दिया हुआ है। आई होप दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको CRM समझ में आ गया होगा। अगर आपको CRM समझ में नहीं आया या फिर और आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए विद स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर दिखाऊंगा हमारे CRM का एक लुक आपको ज़रूर दिखाऊंगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।